दोस्तों नमस्कार, आप सभी को मेरा यूट्यूब चैनल पे स्वागत करता हूं। अदरक की किसानों और अदरक की व्यापारियों अभी का टाइम में ये सोच रहा होगा कि अदरक की भाव और आप होगा और बढ़ेगा या डाउन होगा। तो दोस्तों, अदरक की जो भाव है वो भाव अभी का टाइम में तो बहुत ज़्यादा हो गया। हम लोग जो एक्सपेक्ट नहीं किया था उससे कई गुना ज़्यादा हो गया। ऑल ओवर इंडिया में हर जगह में अभी तेज़ी है। सौ रुपये से नीचे तो अदरक नहीं मिलता है होलसेल मार्केट में। तो ये जो भाव है अभी का टाइम में जो भाव है, ये भाव कुछ दिन तक यानी ईद तक इसका जो भाव ये या तो सेम रहेगा या तो बढ़ेगा, लेकिन ये भाव डाउन होने का कोई चांस नहीं है अभी का टाइम में। अभी मान लीजिए उनतीस तारीख को ईद है और उनतीस तारीख तक कोई भी किसान या व्यापारियों को ये नहीं डरना है कि अदरक का भाव गिरेगा और लॉस होगा। अदरक का भाव ईद के आगे तक सेम रहेगा या तो बढ़ेगा, लेकिन उसके बाद जो होगा यानी ईद के बाद जो पोजीशन आएगा अदरक का वो एक बार तो काफ़ी डाउन जाएगा, काफ़ी डाउन हो सकता है। तो उसके बाद अगर फिर से माल का कमी पड़ेगा, माल का शॉर्टेज होगा हर जगहों में, हर मंडियों में, तब जाके बाज़ार फिर सेम पोजीशन पे आ सकता है। तो दोस्तों यही मेरा एक छोटी सी जानकारी था आप लोगों के लिए। तो वीडियो कैसा लगा कमेंट करके बताइएगा, और अच्छा लगा तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलता हूँ। धन्यवाद, जय हिंद।